हेलो फ्रेंड्स आपको मेरी चैनल कुईनफोड में स्वागत है तो आज हम एक मचली की रासिपी बनाएंगे और इस रासिपी को आप एक बर बनाएंगे तो आपको बहुत जादा टेश्टी लगेगा यह हम सरसो वाली मचली बनाएंगे तो आप देखते जाए हम किस तरह से बना रहे हैं तो सबसे पहले हम देखिए यहां पर ले लिए हैं 500 ग्राम मचली तो दिखे हम अच्छे से काट करके दो करके ले लिए हैं मचली को और इसे अभी हम मैरिनेट करेंगे तो मैरिनेट के लिए हम हल्दी डालेंगे एक चमच और इसमें डालेंगे टेस्ट के अक तो हल्दी और नमक के साथ अच्छे से मैरिनेट करेंगे और यहां पर हम एक तम ताजा मचली यूज़ कर रहे हैं तो इस मचली को अच्छे से हल्दी नमक के साथ मिक्स करेंगे कुछ देर तक और मिक्स करके इसे हम छोड़ देंगे 15-20 मिनट के लिए और तब तक हम मसाला र हरी तो दोने ही कच्छा मिर्च है तो दिखे अभी हम एक चमच टाल देंगे धनिया और अभी हम डाल देंगे देड़ चमच भर के सरसो तो मैं यहां पर वाइट सरसो यूज़ कर रहे हूं आप चाहें तो ब्लैक वाली सरसो भी यूज़ कर सकते हैं और यहां हम आधा प्य चमच टाल देंगे हल्दी और अभी हम आधा चमच से थोड़ा सा कम डाल देंगे कस्मिरी लाल मिर्च पाउडर और इन सब को अच्छे से मिक्स कर लेंगे आप चाहें तो जीरा को डाल करके मिक्सी में पीश सकते हैं मसालों के साथ लेकिन मैं यहां पर जीरा पाउडर और तेल को भी चैए अच्छे से गर्म करेंगे और एक एक करके सारे जारा प्लेलोंको डाल देंगे तो मश्छी आप जब को नियुगी पीशों कर देंगे आजिए अच्छे से प्राइङ कर लिए हैं और इसी हम पलट देंगे क्षया है। मशली कितने अच्छे इक तरफ to fry right एक दम लाल करके हम । और अभी हम दुस्री और से भी अच्छे इसे फ्राइक करेंगे। तो देखें दोनों और से अच्छे से इसे फ्राइक हो चुका है। और अभी हम एक एक करके मश्लियों को निकाल लेंगे आप देख सकते हैं मश्ली कितने अच्छे से फ्राय हुआ है तो हम अभी सारे मश्ली के पीसे को निकाल लेंगे कड़ाई में से जितने हम एक बार में तले हैं तो आप चाहिए तो पूरा डीफ फ्राय भी कर सकते हैं मश कड़ाई तेल में थोड़ा सा और मैं आधा चम्मच जीरा और एक लाल मिर्च और प्याज को डाल देंगे तो लाल मिर्च को बस लिवर के लिए मैं यहां पर डाली हो इसको फिर निकाल लोंगे यहां पर कुछ देर तक मैं प्याज को भूनोंगे और देखिए अभी हम लाल मिर्च को निकाल लेंगे बहुत जादा देर तक रखने की जरूरत नहीं है इसे तो इसका फ्लेबर बस तेल में जितना आने का था वो आ चुका है तो अभी हम प्याज को फ्राइ कर लेंगे कुछ देर तक थोड़ा लाल कर लेंगे प्याज को और अभी हम डाल देंगे पेश्ट जो तैयार करके रखेते मसालों का इसे हम सारा निकाल करके डाल देंगे और अभी तक अगर आप वीडियो को लाइक ने किया है तो वीडियो को लाइक कर दिजिए और जो नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर किजिएगा और बेल मम पर नई कुक करेंगे मसाले को मेडियम या फिर लो फिलेंप लो मने तक कुक कर लेंगे और उसके बाद देखे हम डाल देंगे चालों साथ खेसरे नमक शेज़ते मसालों को बोलाइक ताक कि माड़ मगये डाल गल तो हुग और फिर आप घीस लिजेगा कद्ठकस कर पानी डालें डालेंगे पानी डालने से मसालि ai चाहिए अच्छी से कूख हो पाएंगे तो पानी डाल कर एक ऐसे बैंद वाद के की अच्छी कorg चाहिए है तो जैसी अच्छी पाई षब मतź ह we have prepared इ的时候 रिली अगद ह Nicholas Tub तो अभी हम कुछ तरह से चला लेंगे और अभी हम इसमें डाल देंगे गरम साला तो यह मेरा घर का बनावा गरम मसाला है इसे मैं आधा चमच टाल दोंगी तो अगर आप घर में गरम मसाला बना करके यूज़ करेंगे तो उसका खुस्पू बहुत अच्छे से आएगा तो म चाहिए पैना घूना पर जाओ एकचाँ होने देंगे इसी करीब कई आज़कों चाहिए व साकी तक मासाल के हम डाला प्लेवर मचली के अंदर ऐक तो वो खाने में बहुत अच्छा लगता है तो यहां पर मैं जितना मचली तेल करके रड़ी की थे वह सारा मैं नहीं डाली हूं यहां बस चार पीस मचली डाल करके मैं बना रही हूं तो दीखे बॉयल करने के बाद बन करके बिल्कुल रड़ी है इसके ओपर हम डाल देंगे गार्निशिंग के लिए धनिया बत्ती और यह बिल्कुल रड़ी है खाने के लिए तो आपको एक बार यह सरसो वाली मचली जरूर बनाना चाहिए घर में अगर आप गरम गरम चावल के साथ खाते हैं तो आपको बहुत अच्छा लगएगा तो दिखे मैं जूम करके आपक शेयर कमेंट और चैनल को सबस्क्राइब कर देजाएगा थैंक यू